क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर, गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल्य प्रतिदिन की तरह kundli darshan में आज का राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे आज के राशि फल के बारे में। जी हाँ, आज बात करेंगे कि आज आपका दिन 20 अप्रैल 2018 शुक्र कर रहा है राशि परिवर्तन और आज आपका राशिफल क्या कुछ कहता है, क्या कुछ कहते हैं ग्रह और सितारे, किस तरफ हैं आपकी राशि को लेकर आज इनके इशारे, क्या कुछ होगा आज आपके साथ, जीवन साथी से बनेगी आपकी बात या फिर सारा दिन आपसी कलह कलेश में बह जाएंगे आपके जज्बात, मुनाफे से होगी दिन की शुरुआत या हो सकता है कोई बहुत बड़ा नुकसान। आज आप उचित समय की कैसे करें पहचान, इन्हीं बातों पर करेंगे चर्चा कि क्या हो सकती है मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों को आज समस्या और क्या हो इसका उचित समाधान। सबसे पहले बात करेंगे आज पंचांग के बारे में, फिर क्रमशः मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों के राशि फल के बारे में। आज वैशाख शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि, शुक्रवार का दिन। साथ ही आज सुबह दो बजकर नौ मिनट पर शुक्र वृषभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं और वहीं यहाँ पर 14 मई की रात आठ बजकर छियालीस मिनट तक रहेंगे। तो इस शुक्र के गोचर से आपके जीवन में क्या कुछ होगा प्रभाव, इसका एक अलग से कार्यक्रम आप हमारे इस चैनल पर देख सकते हैं कि आज से दो बजकर रात के दो बजकर नौ मिनट से जो शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है 14 मई तक रात के आठ बजकर छियालीस मिनट तक जो रहने वाले हैं, इससे आप सभी राशि वालों के जीवन में क्या कुछ होगा प्रभाव, इसका एक अलग से कार्यक्रम आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। लेकिन आज इस कार्यक्रम में बात करेंगे कि आपका आज का राशिफल क्या कुछ कहता है।
आज आपका दिन क्या कुछ लेकर आ रहा है, इसके लिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि, फिर क्रमशः मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मेष राशि वाले। मेष राशि वाले, आज आपका दिन खुशनुमा रहने वाला है। आज आप अपने ऑफिस में काम का बोझ थोड़ा सा ज़्यादा महसूस करेंगे। इस राशि के लोगों को आज जीवन साथी के साथ बात करने का भरपूर मौका मिलने वाला है। साथ ही आज का दिन उन चंद दिनों के जैसा है जब घड़ी की सुइयां धीरे-धीरे हिलती है। मतलब आज आप लंबे समय तक बिस्तर में पड़े रहकर अपने आप को कुछ आराम दे सकते हैं और कुछ आलस्य भी आज आप कर सकते हैं। इस राशि के जो लोग व्यापार करते हैं, बिजनेसमैन हैं, वे आज सोच समझकर निवेश करें। आज के दिन आपकी निवेश की योजनाएँ आपको आकर्षित अवश्य करेंगी, लेकिन निवेश करने से पहले विशेषज्ञ की सलाह जरूर लें, वरना आपको नुकसान सहना पड़ सकता है। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करना आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि, आप भी जानते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले, आज का दिन आपके लिए उत्तम रहने वाला है, क्योंकि आज आपने जान लिया कि आपकी ही राशि में आज से शुक्र 14 मई तक रात के आठ बजकर छियालीस मिनट तक रहने वाले हैं और इससे आपका दिन बहुत ही बेहतरीन रहेगा। आज जो छात्र किसी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं उन्हें सफलता अवश्य प्राप्त होगी और आज आप इस खुशी में कोई पार्टी अपने दोस्तों के साथ कर सकते हैं। पूरा दिन आज आपका दोस्तों के साथ बीत सकता है। किसी शॉपिंग मॉल पर भी आप आज जा सकते हैं। आज किसी करीबी रिश्तेदार के आने से आपका घर का वातावरण पहले से अत्यधिक खुशनुमा रहने वाला है। प्रेमी जोड़े आज एक साथ किसी रेस्टोरेंट में डिनर के लिए जा सकते हैं। इससे आपके रिश्ते में भी मजबूती आएगी। इस राशि के छात्रों के लिए आज का दिन मैंने पहले भी बताया अच्छा है, पढ़ाई में मन लगेगा। साथ ही कुछ नए चीज़ों को, कुछ नए कोर्स को करने के लिए आज आप सोच सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद रहने वाला है। उपाय में माँ दुर्गा को नारियल चढ़ाने से आपको आपके कार्यों में सफलता अवश्य प्राप्त होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि।
मिथुन राशि वाले, आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। आज आप सभी काम अपने मन मुताबिक पूरे तो करेंगे, लेकिन किसी बात की आपको कोई कमी अपने मन में रह सकती है। आज ऑफिस में आपके कुछ सहकर्मी आपके किसी कार्यों का विरोध कर सकते हैं, लेकिन घबराने की आवश्यकता नहीं है। जहां कुछ सहकर्मी आपके विरोध करेंगे तो वहीं पर कुछ ऑफिस स्टाफ आपको सपोर्ट भी करेंगे। आज आपके सकारात्मक विचार से खुश होकर आपके सीनियर, खास करके आपके बॉस, आपसे प्रसन्न हो सकते हैं और आपको कोई उपहार या कोई प्रमोशन दे सकते हैं। आज आप अपने घर में बदलाव करने के लिए कुछ नई योजना बना रहे हैं तो घर के परिवार वालों की राय लेना ना भूलें, अन्यथा रिश्तों में दरार हो सकती है। आज के दिन कुछ भी नया काम करने के लिए आपके लिए उत्तम है, पर प्रेमी जोड़े आज एक दूसरे पर किसी विशेष बात को लेकर दबाव ना बनाएं, वरना आज आपके दिल में दूरियां उत्पन्न हो सकती है। इस राशि के जो लोग आईटी सेक्टर से जुड़े हुए हैं और वो काफ़ी समय से बेरोजगार हैं, तो किसी मल्टीनेशनल कंपनी से कोई जॉब का ऑफर आ सकता है। उपाय में काले तिल को बहते हुए जल में प्रवाहित करना आपके आर्थिक स्थिति में बढ़ोतरी करेगा। अब आइए बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वाले, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। आज सेहत से जुड़ी कोई समस्या आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है, इसलिए बेहतर होगा कि आज आप अपने आप को थोड़ा बेड रेस्ट अवश्य दें। पिछले काफ़ी समय से आप दिन रात ज़्यादा काम कर रहे हैं, तो आज आपको कुछ समय आराम करना चाहिए। इस राशि के जो लोग कपड़ों का बिजनेस करते हैं, आज उनके लिए कोई बहुत बड़ी डील फाइनल होने का योग दिख रहा है, जिससे आपके घर में माहौल खुशनुमा रहेगा। लेकिन आज इस राशि के लोग खास करके अपने परिवार में कुछ विशेष बातों को लेकर जिद पे ना अड़ें, नहीं तो परिवार में किसी सदस्य से मतभेद हो सकता है। बेहतर होगा कि आज अपने व्यवहार पर आप संयमित जरूर रहें। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर बहस हो सकती है और वह बात हो सकती है पुरानी हो, जिससे आपके बीच थोड़ी बहुत मतभेद बढ़ जाए। इसके लिए उपाय आप आज के दिन आपकी राशि के लिए जो उत्तम है, सर्वोत्तम है, पीपल के वृक्ष में जल अर्पित करना आपको लाभ देगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि।
सिंह राशि वाले, आज आप खुद को ज्यादा आशावादी बनाने के लिए अपने आप को प्रेरित कर सकते हैं और यह आपके आत्मविश्वास के लिए अच्छा रहने वाला है। इससे आपके आत्मविश्वास में वृद्धि अवश्य होगी और आज आप अपने व्यवहार में भी पहले से खुद को लचीलापन अवश्य लाएंगे। इसके साथ ही साथ आज आप अपने नकारात्मक विचारों को दूर करने का प्रयास करेंगे। इस राशि के छात्रों के लिए आज का दिन बेहतरीन रहने वाला है। आज आप अपने भविष्य की कोई योजना बना सकते हैं, साथ ही अपने वर्तमान की योजना में भी कुछ बदलाव कर सकते हैं। इस राशि के न्यू मैरिडियल कपल एक साथ कहीं शाम को समय बिता सकते हैं। आज दोस्तों के साथ किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकता है। हो सकता है यह बात कुछ बड़ी हो जाए जिससे कहीं दोस्ती टूटने की करार पे, कगार पे ना आ जाए। आज के दिन केले के पौधे के सामने घी का दीपक जलाने आपके लिए बहुत ज्यादा आपको लाभ देने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि। कन्या राशि वाला आज का दिन आपके लिए बहुत ही ज्यादा मधुर रहने वाला है। आज आप रोमांटिक माहौल में अपने आप को कुछ ज्यादा ही महसूस करेंगे। आज आपका रुझान गीत संगीत के प्रति ज्यादा रहेगा। आपको आज यदि आप गाने के क्षेत्र में रुचि रखते हैं तो कहीं से गाने का ऑफर भी मिल सकता है, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। इस राशि के जो लोग बिजनेस करते हैं, आज आपको बिजनेस में बहुत ज़्यादा धन लाभ की संभावना दिख रही है। साथ ही आज यदि पिछले काफ़ी समय से आपके कोई पैसे कहीं रुके हुए हैं, कहीं अटके हुए हैं, कोई कर्ज आपने किसी को दे रखा है वापस नहीं मिल रहा है, तो आज उसके मिलने के संकेत दिख रहे हैं। जीवन साथी का व्यवहार आज आपके लिए सामान्य रहेगा। रात को स्वादिष्ट भोजन का आनंद आपको लेकिन जरूर मिलेगा। इस राशि के बड़े बिजनेसमैन आज अगर खाली टाइम में कुछ न्यू प्लानिंग करते हैं तो भविष्य में इसका फायदा अवश्य होगा। उपाय, काले कुत्ते को रोटी खिलाने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगी। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले आज चूंकि आप भी जानते हैं आपके राशि का स्वामी वृष राशि में प्रवेश कर रहे हैं, इससे आपका दिन एक नई खुशियों का बौछार लेकर आ रहा है। आज आपके द्वारा समाज में किए गए कुछ पुराने कार्यों के लिए आपको निश्चित रूप से सराहना आपके लिए की जाएगी।
और आपके मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में सामाजिक रूप से वृद्धि होगी। अगर आप आज जीवन साथी पर किसी बात को लेकर दबाव डालने का प्रयास करेंगे तो इससे आपके रिश्तों में काफी दरार बढ़ सकती है। ऐसे में बेहतर यही होगा कि जिद छोड़ें और आप जीवन साथी की भी कुछ बातों को सुन लें। इससे जीवन साथी आपकी तरफ आकर्षित होंगे। इस राशि के जो छात्र आर्किटेक्ट क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। किसी अच्छी कंपनी से जॉब का कोई ऑफर आ सकता है। यदि आज आप इंटरव्यू में जा रहे हैं तो हो सकता है आपको सफलता अवश्य मिलेगा। आज के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करना और मंदिर में जाकर हनुमान जी का दर्शन करना आपकी परेशानियों का निवारण कराने वाला उपाय दिख रहा है। अब आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले, आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। धन संबंधी मामलों में सावधानी बरतने की जरूरत है। आज पारिवारिक जरूरतों को पूरा करने में धन ज्यादा खर्च हो सकता है। इस राशि के जो लोग इंजीनियरिंग का कार्य करते हैं, आज उनका ट्रांसफर ऐसी जगह हो सकता है जहां से अप एंड डाउन करने में आपको थोड़ी बहुत परेशानी हो सकती है। आज किसी नई जमीन से संबंधित कोई लेन देन करने जा रहे हैं तो पहले उसकी अच्छी तरीके से जांच पड़ताल जरूर कर लें। आज घर के किसी सदस्य की अचानक तबीयत खराब हो जाने पर आप थोड़े परेशान हो सकते हैं, लेकिन अपनों के सहयोग से आपकी परेशानी थोड़ी कम अवश्य होगी। तिल के लड्डू को जल में प्रवाहित करने से आज आपकी समस्याओं को समाधान अवश्य होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि, वृश्चिक राशि के बाद धनु राशि। धनु राशि वाले, आज आपका मन रचनात्मक कार्यों के प्रति ज्यादा रहेगा। इस क्षेत्र के लेखन कला में रुचि रखने वाले लोगों के लिए आज किसी नए रचना की शुरुआत कर सकते हैं। आज किसी शुभ समाचार के मिलने के योग नजर आ रहे हैं। पारिवारिक रिश्तों के बीच सामंजस्य बनाने में आप सफल रहेंगे। केवल एक दिन में आप अपने आप को जीने की आदत बदल डालें, क्योंकि यह आपके लिए नुकसानदेह होने वाला है। साथ ही जरूरत से ज़्यादा पैसे मनोरंजन पर खर्च ना करें। आज आपके कई दिनों से रुके हुए कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। प्रेमी जोड़े, आज आपके लिए दिन उत्तम है। आज आप एक दूसरे को कोई मीठी चीज जैसे कि चॉकलेट वगैरह कुछ गिफ्ट कर सकते हैं।
आज के दिन भगवान श्री गणेश को लड्डू का भोग लगाने से आपकी तरक्की के नए मार्ग प्रशस्त होंगे। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मकर राशि। मकर राशि वाले आज आपका दिन बढ़िया रहेगा। कामकाज के लिहाज से आज आपका मन कार्यों में पहले से अधिक लगने वाला है। अगर आज किसी जरूरी काम को पूरा करने की सोच रहे हैं तो वह आज समय से पहले पूरा कर लेंगे, लेकिन आज आपको पहले से ही योजना बनाकर चलने की जरूरत है। आज किसी भी अनजान व्यक्ति से बात करते समय अपनी भाषा का सही इस्तेमाल अवश्य करें। इस राशि के मैरिटल कपल के लिए आज का दिन अच्छा है। जीवन साथी के साथ कहीं बाहर किसी ठंडे स्थान पर जाने का कोई प्लान बना सकते हैं। दोनों के बीच सामंजस्य बना रहेगा। प्रेमी जोड़े के लिए आज का दिन उत्तम है। आप भी कहीं शाम को घूमने के लिए जा सकते हैं। नियमित रूप से योग करना आज आपको जरूरी है। आपके लिए काली गाय को रोटी खिलाना आपके लिए लाभप्रद उपाय रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले आज आपका रुझान आध्यात्म और धर्म के प्रति रहने वाली है। ऐसा भी हो सकता है कि किसी धार्मिक स्थल पर आप जा सकते हैं। आज आपकी आर्थिक स्थिति पहले के अपेक्षाकृत ज्यादा अच्छी रहेगी। साथ ही यदि आपका कोई पिछला बिल या कुछ चीजें आपने पे नहीं किया है तो उसे जरूर पूरा कर दें, नहीं तो इसका जुर्माना आपको लग सकता है। इस राशि के लॉ के स्टूडेंट के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है। आज आपको कहीं से कोई नया काम मिल सकता है। इस राशि के टीचर्स को आज उनके लिए भी कहीं से कोई नया जॉब का ऑफर या प्रमोशन के योग दिख रहे हैं। आज पेरेंट्स अपने बच्चों के खान-पान पर अवश्य ध्यान दें। इस राशि के कर्मचारियों के लिए आज का दिन अच्छा है। ऑफिस में किसी काम में आ रही बाधाएँ आज खत्म हो जाएँगी। मैरिटियल कपल आज एक दूसरे से कोई ऐसा वादा ना करें जो पूरा ना कर सकें, इससे आपके रिश्तों में दूरियाँ बढ़ेगी। आज के दिन तुलसी के पौधे में घी का दीपक जलाना आपके लिए एक नई सुबह और उत्तम उपाय रहने वाली है। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वाले आज का दिन आपको बेहतर परिणाम लेकर आएगा और यह परिणाम आपके कार्य व्यापार से जुड़ा हो सकता है। आज आप किसी नए व्यापारिक क्षेत्र में पैसा लगा सकते हैं, जिससे आपको धन लाभ के अवसर दुगने प्राप्त होंगे। ऑफिस में किसी जरूरी काम को पूरा करने के लिए आज पिछली कंपनी का अनुभव आपके काम आएगा। आज आपको किए हुए परिश्रम का फल आपको अवश्य प्राप्त होगा। आज आपके बॉस आपके कार्यों से खुश रहने वाले हैं। यदि काफी समय से आप किसी कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हुए हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा है, सफलता मिल सकती है। प्रेमी जोड़े आज एक दूसरे के साथ टाइम एक्सपेंड करेंगे और आज आपको समय भी काफी अच्छा एक दूसरे के लिए दिख रहा है। आज किसी जरूरतमंद को भोजन खिलाने से आपके घर में सुख सौभाग्य में वृद्धि होगी। उपाय एक और आप अवश्य करें, थोड़ा सा पान और सुपारी मां दुर्गा को अवश्य चढ़ाएं। इससे आपके जीवन में सुख, शांति और समृद्धि बढ़ने वाली है। तो दर्शकों, इसी प्रकार से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक महत्वपूर्ण रहस्यपूर्ण कार्यक्रम को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे देखें, लाल कलर का सब्सक्राइब का आपको बटन दिख रहा है, उसे आप क्लिक करें। बगल में एक छोटा सा काम और कर दें, बेल आइकॉन आपको दिख रहा होगा घंटी के आकार का, उसे भी प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड होगा सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन सूचना मिल जाए। फिर मिलेंगे अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि, जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।